उदाहरण दो, सिद्ध कीजिए कि दो के धन सात एक विषम पूर्णांक है, जहाँ के एक पूर्णांक है। हल, यदि n विषम पूर्णांक है तो n बराबर दो के धन एक लिख सकते हैं, जहाँ k कोई पूर्णांक है। हमें सिद्ध करना है कि n बराबर दो के धन सात विषम पूर्णांक है k के उन सभी मानों के लिए जो अवयव है i के। तो n बराबर दो के धन सात बराबर दो के धन छः धन एक, इसे लिख सकते हैं दो कोष्टक में k धन तीन कोष्टक बंद धन एक, माना k धन तीन बराबर m, m के उन सभी मानों के लिए जो i के अवयव है। तो कथन एक और दो से हमें मिलता है n बराबर दो m धन एक, n बराबर दो m धन एक एक विषम पूर्णांक है m के उन सभी मानों के लिए जो i के अवयव हैं। विषम संख्या की परिभाषा के अनुसार स्पष्टतः दो के धन सात एक विषम पूर्णांक है। प्रतिधनात्मक कॉन्ट्रापॉजिटिव कुछ कथनों को दिए गए रूप में सिद्ध करना मुश्किल होता है, जैसे यह कथन देखें। A1 इस प्रकार है, यदि दो त्रिभुज समरूप नहीं हैं तो वे त्रिभुज सर्वांग सम भी नहीं हैं। इस कथन को ऐसे भी लिखा जा सकता है। A2 इस प्रकार है, यदि दो त्रिभुज समरूप हैं तो वे सर्वांग सम भी हैं। A3 इस प्रकार है, यदि दो त्रिभुज सर्वांग सम नहीं है तो वे समरूप भी नहीं हैं। A4 इस प्रकार है, यदि दो त्रिभुज सर्वांग सम हैं तो वे त्रिभुज समरूप भी हैं। अब बताएँ कि ऊपर लिखे चारों कथनों में से कौन से कथन तुल्य हैं। जाहिर है कथन A1 और A4 तुल्य कथन है, क्योंकि यह दोनों तार्किक रूप से एक ही बात कहते हैं और वही उसका प्रतिधनात्मक रूप है। हालाँकि कथन A1 और A4 तार्किक रूप से एक ही बात को कहते हैं, पर कथन A1 की अपेक्षा A4 में तर्क ढूंढना और इसे उपयोग करना ज़्यादा आसान है। कथन A4 कथन A1 का प्रतिधनात्मक रूप है, इसलिए कुछ कथनों को सिद्ध करने के लिए उन्हें प्रतिधनात्मक रूप में लिखकर सिद्ध करते हैं। उदाहरण तीन, निम्न कथन को प्रतिधनात्मक रूप में लिखें। यदि एक संख्या 25 से भाज्य है तो वह 5 से भी भाज्य होगी। हल, यदि एक संख्या 5 से भाज्य नहीं है तो वह 25 से भी भाज्य नहीं है। उदाहरण चार, यदि x वर्ग ऋण छः एक्स धन पाँच सम है तो x विषम है x के उन सभी मानों के लिए जो i के अवयव हैं। हल, इस कथन को प्रतिधनात्मक रूप में लिखकर देखते हैं।
यदि x विषम नहीं है तो x वर्ग ऋण छः एक्स धन पाँच सम नहीं है, x के उन सभी मानों के लिए जो i के अवयव हैं। अब x विषम नहीं है इंगित करता है x सम है, यानी x बराबर दो के, जहां k अवयव है i का, समपूर्णांक की परिभाषा से। हम आगे लिख सकते हैं x वर्ग ऋण छः एक्स धन पाँच इंगित करता है दो के पूरे का वर्ग ऋण छः गुणित दो के धन पाँच इंगित करता है चार के वर्ग ऋण बारह के धन चार धन एक इंगित करता है दो कोष्टक के अंदर दो के वर्ग ऋण छः के धन दो कोष्टक बंद धन एक इंगित करता है दो बी धन एक, जहां b बराबर दो के वर्ग ऋण छः के धन दो और b एक पूर्णांक है, b अवयव है i का। विषम पूर्णांक की परिभाषा से हम यह जानते हैं कि दो बी धन एक एक विषम पूर्णांक है, अर्थात यदि x विषम नहीं है तो x वर्ग ऋण छः एक्स धन पाँच सम नहीं है। हमने सीखा एक, कथनों को सिद्ध करने के लिए पहला, पहले से सिद्ध प्रमेय, परिभाषा या अभिगृहीत का उपयोग किया जाता है। दूसरा, उपपत्ति का प्रत्येक कथन ठीक पहले वाले कथन से तार्किक रूप से जुड़ा होता है। तीसरा, कथनों को लिखते समय विशेष प्रकार के प्रतीकों या चिन्हों का प्रयोग किया जाता है ताकि बड़े वाक्यों को संक्षिप्त में लिखा जा सके। दो, गणितीय भाषा का प्रयोग करके कथनों को सटीक, संक्षेप व स्पष्ट भाषा में लिखा जा सकता है, जैसे सभी के लिए, अवयव है, सर्वांगसम आदि। तीन, गणितीय कथनों को सिद्ध करने के ढंग निगमन तर्क द्वारा, प्रत्युदाहरण द्वारा।